डिलीवरी के बाद जो है ज़्यादातर महिलाओं के शरीर के ऊपर जो है वो खिंचाव के निशान बन जाते हैं, यानी कि स्ट्रेच मार्क आ जाते हैं। ऐसा होना स्वाभाविक है, ज़्यादातर महिलाओं के साथ ऐसा होता है क्योंकि प्रेगनेंसी के टाइम पर जो है हमारा पेट जो है उसका साइज़ जो है वो बढ़ता है, तो पेट के ऊपर खिंचाव के निशान हो जाते हैं। साथ ही साथ हमारा वज़न भी जो है वो बढ़ जाता है, तो इसके वजह से भी जो है आफ्टर डिलीवरी हमारा जो स्किन है, जो उनकी त्वचा है, उसके ऊपर जो है खिंचाव के निशान बनना बहुत ही नॉर्मल है। ऐसा अधिकतर महिलाओं के साथ होता है, पर ये देखने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। इसके जो रेसे होते हैं वो बहुत ही गंदे दिखते हैं, जिस वजह से हम अपने पसंद के कपड़े नहीं पहन पाते हैं। और ये जो है बहुत ही ज़्यादा इसके अंदर जो है इचिंग वगैरह भी कई महिलाओं को होती है। तो आज हम अपने इस वीडियो में जो है कुछ टिप्स आपके साथ शेयर करेंगे। अगर आप उसे फॉलो करेंगी तो इचिंग भी एकदम से ख़त्म हो जाएगा, साथ ही साथ जो ये निशान है, जो ये धब्बे हैं, वो भी एकदम से ठीक हो जाएंगे। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। नमस्कार, मैं दीपिका being mummy चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक रिक्वेस्ट है कि जो भी मैं आपको इसमें टिप्स बताऊँ ना, आप उसे पेशेंस के साथ रेगुलर बेस पर फॉलो कीजिएगा, तभी आपके जो स्ट्रेच मार्क है, जो दाग धब्बे हैं, वो एकदम से ठीक हो जाएंगे। तो चलिए अब बात करते हैं। नंबर वन है चंदन का लेप। चंदन का लेप जो है निखार लाने के लिए, स्किन की क्वालिटी को इम्प्रूव करने के लिए, दाग धब्बे को कम करने के लिए, स्ट्रेच मार्क को एकदम से गायब करने के लिए जो है इस्तेमाल किया जाता है। आयुर्वेद में जो है चंदन का बड़ा नाम है। स्किन से रिलेटेड कोई भी इशू हो ना तो चंदन का इस्तेमाल ज़रूर किया जाता है। तो अगर आप अपने दाग धब्बे को, आप अपने स्ट्रेच मार्क को जो है कम करना चाहती हैं, गायब करना चाहती हैं, तो चंदन का लेप बना करके उसे अपने जिस भी भाग पर आपको स्ट्रेच मार्क हो गया है ना, वहाँ पर अप्लाई कीजिए। अगर आप चाहो तो चंदन के लेप में जो है दूध मिक्स करके भी लगा सकती हैं, ज़्यादा जो है असर करेगा, क्योंकि दूध हमारी स्किन को बहुत ही ज़्यादा नमी जो है वो पहुँचाता है, साथ ही मॉइस्चराइज करने के लिए भी बहुत हेल्प करता है। तो दूध और चंदन के लेप को मिक्स करके अपने स्किन पर लगाइए, जहाँ पर भी आपको स्ट्रेच मार्क है, जहाँ पर भी आपको लग रहा है कि यहाँ पे दाग धब्बे हो गए हैं, तो उस जगह पर आप अच्छे से इसको अप्लाई कीजिए और सूखने के बाद नॉर्मल टेम्परेचर के पानी से उस जगह को धो लीजिए। ऐसा अगर आप रेगुलर करती हैं ना तो आपका स्ट्रेच मार्क जो है वो एकदम गायब हो जाएगा। तो आप इसे ज़रूर इस्तेमाल कीजिएगा। नेक्स्ट है एलोवेरा का जेल। एलोवेरा का जो जेल होता है ना, वो स्किन को मॉइस्चराइज़ करने के लिए और दाग धब्बे को एकदम से गायब करने के लिए जो है इस्तेमाल किया जाता है। एलोवेरा का इस्तेमाल करिए आप। एलोवेरा को अच्छे तरीके से धो करके उसके अंदर का जो पेस्ट होता है, उसके अंदर जो एलोवेरा जेल होता है, उसको आप अपनी स्किन पर जो है अच्छे तरीके से लगाइए। अगर आप चाहते हो कि दाग धब्बे जो स्ट्रेच मार्क है एकदम जल्दी से गायब हो जाए तो दिन में दो बार इस्तेमाल कीजिए। तो इससे आप देखेंगे ना कि आपके स्ट्रेच मार्क जो है धीरे धीरे हल्के होने लगेंगे और फिर एकदम से गायब हो जाएंगे। तो आप एलोवेरा के जेल का भी इस्तेमाल ज़रूर कीजिएगा।
नेक्स्ट है आलू का रस। इसके अंदर जो है विटामिन सी और एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है, जो कि स्किन को निखारने के लिए, दाग धब्बे को गायब करने के लिए बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है। आप जो है आलू का रस का इस्तेमाल है ना, नॉर्मली जो है आप अपना जो फेस पैक लगाती हैं ना, उस तरह से भी आप फेस पैक की तरह भी फेस के ऊपर भी अप्लाई कर सकती हैं, इससे कोई नुकसान नहीं होने वाला है। तो अगर आप चाहते हो कि आपका स्ट्रेच मार्क भी गायब हो जाए ना, तो जहाँ पर भी स्ट्रेच मार्क है वहाँ पर भी अप्लाई कीजिए, तो ये बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। आलू का जो रस होता है ना, उसे किस तरह से बनाना है, आलू को जो है अच्छे तरीके से धो लीजिए, मिक्सर में अच्छे तरीके से पीस लीजिए और जो पेस्ट पेस्ट बनेगा ना, वो पेस्ट जो है आप अपने जहाँ पर भी दाग धब्बे हैं ना वहाँ पर लगाइए, जहाँ पर भी स्ट्रेच मार्क है ना वहाँ पर लगाइए। जब सूख जाए तो धो लीजिए। ऐसा दिन में दो बार करेंगी तो और जल्दी जो है ये काम करेगा। आप इसे भी इस्तेमाल ज़रूर कीजिएगा। नेक्स्ट है खीरे का रस। खीरे के अंदर जो है ना biotin, vitamin A, vitamin B ये पाया जाता है, जो कि दाग धब्बे को और स्ट्रेच मार्क को यानी कि खिंचाव के निशान को कम करने के लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी होता है। तो आप खीरे का भी इस्तेमाल कर सकती हैं स्ट्रेच मार्क को ख़त्म करने के लिए। नेक्स्ट है कोकोनट ऑयल यानी कि नारियल का तेल। अगर आप चाहती हैं कि आपका स्ट्रेच मार्क जो है एकदम गायब हो जाए, वहाँ पर जो है पहले की तरह स्किन दिखे, तो आप नारियल के तेल से जो है रेगुलर मसाज कीजिए। आफ्टर डिलीवरी, अगर आपकी नॉर्मल डिलीवरी हुई है ना, तो आफ्टर डिलीवरी भी आप चाहो तो कर सकते हो। नारियल के तेल से जहाँ पर भी आपको लग रहा है कि स्ट्रेच मार्क हो गया है, जहाँ पर भी आपको लग रहा है कि यहाँ पर खिंचाव के निशान हो गया, अच्छा नहीं दिख रहा है, तो वहाँ पर जो है ना आप नारियल के तेल से रेगुलर मसाज कीजिए, रोज़ मसाज कीजिए। तो आप देखोगे ना कि धीरे धीरे से जो खिंचाव के निशान है ना वो कम होने लगे हैं और एक दिन देखेंगे कि वो एकदम से ठीक हो गया है। ऐसा लगेगा अरे यहाँ तो कोई निशान ही नहीं था। नेक्स्ट है बादाम का इस्तेमाल करके भी जो है आप अपने खिंचाव के निशान को, स्ट्रेच मार्क को गायब कर सकती हैं। बादाम के अंदर जो है ना विटामिन ई भरपूर मात्रा में होता है और विटामिन ई जो है स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है रिपेयर करने के लिए। तो आप बादाम का जो है पाउडर बना लीजिए और उसे जो है कोकोनट ऑयल के अंदर मिक्स करके, या फिर बादाम को जो है उसका पाउडर जो है उसको दूध के अंदर जो है मिक्स करके अपनी त्वचा पर लगाइए, मतलब अपने स्किन पर लगाइए जहाँ पर भी आपको लग रहा है स्ट्रेच मार्क है या फिर यहाँ पर खिंचाव के निशान है। अगर आप इसका रेगुलर इस्तेमाल करती हैं ना तो भी आपका स्ट्रेच मार्क जो है वो एकदम से गायब हो जाएगा। आई होप कि आप ये सारे टिप्स जो हैं रेगुलर बेस पर फॉलो करेंगी और इससे आपका जो स्ट्रेच मार्क है, जो भी खिंचाव खिंचाव के निशान हो गए हैं, वो एकदम से गायब हो जाएंगे। और अगर आपके लिए वीडियो हेल्पफुल हो तो आप इसे लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। साथ ही इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। और इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस को देखने के लिए, being mummy फैमिली का पार्ट बनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ ही जो बेल आइकॉन है उसे भी ऑन कर दीजिएगा।